नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने ये Gold MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट Trading सेशन में रही और अभी जो करंट Live Market चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। दोस्तों, जिस तरीके का आप एक ट्रेंड देख रहे हैं अभी अपनी स्क्रीन पे, यहाँ डिस्प्ले स्क्रीन के सामने, यहाँ पर एक रेंज है छोटी सी जिसके बीच में अभी गोल्ड की trading चल रही है। कोई अपसाइड या डाउनसाइड मूवमेंट नहीं है, एक साइडवेज ट्रेंड को मार्केट ने होल्ड किया हुआ है जिसमें करंट प्राइस जो है वो 51,395 पर ट्रेड कर रहा है। एक स्लो ग्रोथ हम इसे कह सकते हैं या फिर एक स्लो रिकवरी इसे हम कह सकते हैं जो मार्केट ने अभी रिसेंटली एक लोएस्ट प्राइस, ये मैं बिल्कुल अभी की बात कर रहा हूँ, जो जिस लोएस्ट प्राइस को मार्केट ने टच किया वो लोएस्ट प्राइस था 51,028। वो प्राइस क्यों इंपॉर्टेंट है उसे भी अभी हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी ये प्राइस है जो मार्केट में अभी कंटिन्यू कर रहा है। थोड़ा सा आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर अगर हम देखें तो गोल्ड के प्राइसेस में एक धीरे धीरे करेक्शन आता रहा। यहाँ पर हम देख रहे हैं प्राइसेस, यहाँ एक लोएस्ट प्राइस टच करके ये वो प्राइस है जिसकी अभी हम हम बात कर रहे थे 51,028। एक गैप अप ओपनिंग और प्राइसेस धीरे धीरे यहाँ पर कंसोलिडेट होते हुए नजर आ रहे हैं जिसमें करंट प्राइस 51,405। देखिए, जिस तरीके से गोल्ड के प्राइसेस में एक ज़बरदस्त तेज़ी हमने देखी थी 2000 के ऊपर मार्केट ने, अगर हम डॉलर टर्म्स में काउंट करें तो 2070 का एक हाई प्राइस टच करने के बाद वहाँ से मार्केट ने करीब करीब डेढ़ सौ डॉलर की एक करेक्शन ऑलरेडी दिखा दी है। और यहाँ पर इंडियन मार्केट में अगर हम बात करें तो 56,000 का जो एक इसका लास्ट टाइम जो ऑल टाइम हाई प्राइस था उसके करीब जाने पर आ, मार्केट ने एक रेजिस्टेंस देखा। देखिए दोनों के दोनों रेजिस्टेंस लेवल जो थे, चाहे मैं बात करूं गोल्ड यूएसडी की या Gold MCX की, ये दोनों ऑल टाइम हाई प्राइस थे और उन प्राइसेस को ब्रेक करना हमेशा किसी भी मार्केट के लिए काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है जब तक कि उसमें कोई बहुत ज़बरदस्त तेज़ी ना आनी हो। अगर वो प्राइसेस उसी रैली में ब्रेक हो जाते तो मार्केट में वो तेज़ी जो थी वो और ज़्यादा स्पीड से और इस स्पीड से काफ़ी ऊपर जा सकती थी। साठ हज़ार तक के भी लेवल शायद देखने को मिल जाते और उसमें कोई ताज्जुब नहीं था। जियोपॉलिटिकल जो सिनेरियो अभी तक बना हुआ है वो मार्केट में अभी भी गोल्ड के अपसाइड मूवमेंट को ही थोड़ा सा फेवर कर रहा है। पर यहाँ पर एक पॉइंट है जो आपको समझने की थोड़ी सी ज़रूरत है। वो ये पॉइंट है कि मार्केट में जब ये कंडीशन स्टार्ट हुई थी तब मार्केट 48,000 के आसपास ट्रेड कर रहा था। अभी भी उस प्राइस से अगर हम देखें तो तीन साढ़े तीन हज़ार पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहा है। अब इस चीज़ को नंबर में कन्वर्ट करना कि उसे आप कितने वैल्यू का एक इंक्रीमेंट मानेंगे जब ऐसी कोई सिचुएशन आ जाए। इनफैक्ट प्राइसेस में काफ़ी ज़्यादा तेज़ी आ गई थी अभी, क्योंकि कोई एक मेजर टर्न आता हुआ नज़र नहीं आ रहा, जैसे था वो और अभी आज से दो हफ्ते पहले वैसा का वैसा आज ही है, उस वजह से थोड़ा सा रिलैक्सेशन प्राइसेस में भी आया हुआ है। अगर ये सिचुएशन और ज़्यादा वर्स होती रहती तो प्राइसेस में और ज़्यादा ये तेज़ी बन बनी रहती। यहाँ पर हम देख रहे हैं एक साइडवेज ट्रेंड अभी मार्केट में बन रहा है, प्राइसेस नीचे है, कंसोलिडेशन, और यहाँ पर एक करंट प्राइस है। ठीक है, थोड़ा सा आगे चलते हैं एक घंटे के प्राइस पे, टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर मार्केट ऊपर, इस प्राइस की हम बात कर रहे हैं, ये एक हाईएस्ट प्राइस इसने ट्रिप double five double five eight का एक टच किया था, वहाँ से करेक्शन। और इस टाइम भी मैंने एक चीज़ ज़रूर बोली थी कि जो रिस्की ट्रेडर है वो चाहे तो सेल कर सकते हैं, पर प्रोवाइडेड जो इसका ऑल टाइम हाई प्राइस है 56,100 समथिंग है मेरे ख्याल से, कुछ मुझे 116 है, पता नहीं कितना है, कुछ ऐसा ही, वहाँ पर अपना स्टॉप लॉस ज़रूर मेंटेन करके चलें। ठीक है, तो रिस्क काफ़ी ज़्यादा था, वो रिस्क काफ़ी ज़्यादा इसलिए था क्योंकि मार्केट में एकदम से 500-500 पॉइंट की एक तेज़ी देखने को मिल रही थी, तो वो ट्रिगर होने में भी टाइम नहीं लगता, पर ये एक अपॉर्चुनिटी भी हो जाती है कई बार कि उस प्राइस पर आपने एक स्टॉप लॉस लगाया और मार्केट में आपने सेल कर दिया। ठीक है, पर आपको कभी भी किसी भी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी में एक स्टॉप लॉस जब आप लगा लेते हैं तो उसके साथ आप इमोशनली कभी अटैच मत करिए अपने आप को कि प्राइस ट्रिगर हो गया फिर और फिर एकदम से आप और सेल करने जा रहे हैं कि छप्पन हज़ार ब्रेक हो गया नीचे तो आ ही जाएगा, कुछ भी, मतलब ये मैं उस कंडीशन की बात कर रहा हूँ जब मार्केट आपके अगेंस्ट जाना शुरू करता है, फेवर में जा रहा है तो तो आपको जिस तरीके से भी कई होते हैं पार्शियल प्रॉफिट बुक करना या एकदम से मार्केट में एग्जिट कर लेना, कई इस तरीके से ट्रेड करते हैं कि अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते चलते हैं। तो हर तरीके का एक एनवायरनमेंट बनता है, डिपेंड करता है कि मार्केट की कंडीशन कैसी है और आपकी स्ट्रेटेजी कैसी है। प्राइसेस नीचे है, यहाँ पर एक मार्केट इस लेवल में अभी होल्ड होता हुआ नजर आ रहा है। और थोड़ा आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, ये एक टाइम पीरियड चल रहा था मार्केट में, ये एक तेज़ी आई, वापस प्राइसेस नीचे, यहाँ से फिर एक रन आया ऊपर का, प्राइसेस काफ़ी ऊपर, एक के बाद एक जो भी इसमें तेज़ी आ रही थी बहुत स्पीड से मार्केट ऊपर जाता चला गया, correction and then market is trying to consolidate at these levels. ठीक है, वापस चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, उन लेवल्स को अभी हम थोड़ा सा समझ लें, डिस्कस कर लें जो अब इसमें आने वाले टाइम में इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। देखिए करंट प्राइस है 51,420, एक नियरेस्ट लेवल जो आप यहाँ पर देख रहे हैं वो है 51,311। ये प्राइस मार्केट में सपोर्ट का काम कर सकता है, ठीक है, मतलब इसके नीचे जाना मार्केट के लिए मुश्किल रह सकता है। इस तरीके का एक ये प्राइस अभी बना हुआ है। जब तक इसके ऊपर है, आ, थोड़ा शॉर्ट सेलिंग को तो अवॉइड रखें अभी, क्योंकि मार्केट एक रिकवरी फेज में है। पर यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, 51,030, देखिए वो दूसरे चैनल पे मैंने वैसे अपलोड किया था, 51,030 एक लास्ट सपोर्ट मैंने इसका बताया था। इसका लोएस्ट प्राइस अभी तक जो टच हुआ है वो है 51,028। ये, और वैसे तो मैंने इसे 51,000 का ही एक प्राइस बताया था, खैर तो 51,030 एक इंपॉर्टेंट लेवल है। इसके नीचे अगर मार्केट आता है, सस्टेन कर जाता है, सस्टेन करने का टाइम थोड़ा सा ज़्यादा होगा, अगर कर जाता है तो मार्केट में सेल ऑन राइज वाली सिचुएशन बनने लग जाएगी। अभी भी हालांकि बहुत ज़्यादा तेज़ी अभी तक आती हुई नज़र नहीं आ रही, पर ये रिकवरी एक टर्निंग पॉइंट ऊपर के लिए बन सकता है, क्योंकि जो सपोर्ट प्राइस है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो रिवर्सल का लेवल है। इसके बाद भी एक प्राइस आएगा, अभी हम उसे भी कंसिडर करते हैं, ठीक है। इंट्राडे में ये प्राइस है 51,311। अगर ये प्राइस ब्रेक हो जाता है तो मार्केट का इंट्राडे का जो स्टॉप लॉस लेवल है वो बन जाएगा 51,660। ठीक है, मैं रिपीट कर देता हूँ एक बार। In case if market breaks level of 51,311 या 310, तो मार्केट में आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा दैट विल बी 51,660। तो ठीक है, इसमें कोई कंफ्यूजन है नहीं। पर आप शॉर्ट सेलिंग तब तक आप अवॉइड करें, जो मतलब मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि 51,030 के नीचे जब तक मार्केट सस्टेन करना शुरू नहीं करता, अदरवाइज इसके बाद सपोर्ट भी मार्केट एकदम से ले सकता है। जो ये प्राइस है fifty one, fifty two thousand one twenty five, ये मार्केट में एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। इसे मार्केट ब्रेक करता है, इसके ऊपर सस्टेन करता है, सस्टेन करने का टाइम 1-2 घंटे कम से कम होना चाहिए। इसके ऊपर सस्टेन करता है तो मार्केट में और ज़्यादा अपसाइड आ सकती है, ठीक है। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो मार्केट में इंपॉर्टेंट है। एक लेवल जो रह गया है अभी उसमें बताता हूँ आपको। देखिए ये लोएस्ट प्राइस जो लास्ट वीक का लोएस्ट प्राइस था 51,028, ये अगर ब्रेक हो जाता है अब तो नेक्स्ट प्राइस 50,300 ये सपोर्ट के तरीके से काम कर पाएगा। ये लास्ट है, इसके बाद बिल्कुल होप नहीं रह जाएगा कि मार्केट में कोई रिकवरी आएगी, ठीक है। तो इस तरीके से मार्केट थोड़ा सा रिएक्ट कर सकता है। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो अभी गोल्ड में इंपॉर्टेंट नज़र आ रहे हैं। तो दोस्तों ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।